Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ कमल ककड़ी के कबाब और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है ये वाली सब्जी। तो चलो ट्राई करते हैं इसे और बनाते हैं। तो यहाँ पर मैंने दो कमल ककड़ी ली थी, ये देखिए आप देख रहे हैं ना, इस तरह से दोनों साइड से बंद होनी चाहिए। अगर ये किसी साइड से खुली होती है ना, ये देख रहे हैं ना आप, ऐसे वाला पार्ट होना चाहिए। अगर ये टूटी हुई होती है, इस तरह से खुली हुई होती है, तो क्या होता है ना कि सारा का सारा जो कूड़ा होता है ना, क्योंकि कमल जो होता है ना वो कीचड़ में ही उगता है, तो वो जो गंद है ना इसके अंदर भरा हुआ होता है। सो ध्यान रखिए, आपको बंद वाली ही लेनी है, आपको इस तरह से खुली वाली बिल्कुल भी नहीं लेनी है। अभी देख रहे हैं आप, इसके ऊपर एक स्किन दिख रही है, ये जो आप धागे धागे वाली स्किन देख रहे हैं, ये वाली स्किन हमें इसके ऊपर से रिमूव करनी है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे इसे टू पीसेस में कर लूँगी और चाहे तो आप इसे चाकू की हेल्प से इस तरह से छील सकते हैं और चाहे तो आप पीलर की हेल्प से भी इसे पील कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं पीलर से ही इसे पील करूँगी, क्योंकि पीलर से ना बहुत जल्दी से रिमूव हो जाता है। आपको जिससे बेटर लगे उससे इसे पील कर लीजिए। तो यहाँ पर मैंने इसे अच्छे से पील कर लिया था और एक बर्तन में एक चम्मच नमक लेके और इसे अच्छे से धो लिया था। तो ध्यान रखिए, जब आप इसे धो रहे हैं तो नमक डाल के ही अच्छे से वॉश कीजिए। नमक डालने के बाद आप इसे दो तीन बार अच्छे से साफ़ पानी से खंगाल लीजिए। तो यहाँ पर मैंने इसे दो तीन बार अच्छे से धो लिया था, बिल्कुल बहुत अच्छे से वॉश हो गई थी ये। तो अब हम एक कुकर लेंगे। कुकर में मैंने यहाँ पर एक गिलास पानी लिया है। अब क्या करेंगे ना, जितनी भी हमारी कमल ककड़ियाँ हैं वो इसमें डाल देंगे। सबसे पहले हम एक चम्मच इसमें नमक ऐड करेंगे, जिससे कि क्या होगा ना, ककड़ियों के अंदर अच्छे से नमक चला जाएगा। तो हमारे यहाँ पे तो इन्हें लोटस स्टैम्प बोलते हैं या फिर कमल ककड़ी बोलते हैं। आपके यहाँ पर क्या बोलते हैं ये भी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अभी देखिए कुकर का लगा देंगे हम ढक्कन और तकरीबन चार से पाँच सीटी आने तक इसे अच्छे से पका लेंगे। तो चार से पाँच सीटी आ गई थी, अब हम इसे खोल कर देख लेते हैं। तो आपको चेक कैसे करना है कि ये गली है कि नहीं, तो यहाँ पर एक ककड़ी को निकाल कर इस तरह से आप चेक कर सकते हैं। देखिए आप इसे तोड़ कर देखेंगे ना तो आराम से आपकी फिंगर से टूट रही होगी, तो ये ही इसकी पहचान है। तो अब हमारी जब ये ककड़ियाँ अच्छे से ठंडी हो जाएगी तब हम इसे पीस लेंगे मिक्सी के जार में डालकर। तो हमें ये दरदरी पीसनी है, इस तरह से आपको दरदरी पीसनी है, बिल्कुल बारीक इसका पेस्ट बिल्कुल भी नहीं बनाना है। फ्रेंड्स अब डालेंगे हम इसमें एक चम्मच भरकर अदरक लहसुन का पेस्ट और साथ में एक हरी मिर्च भी इसमें कूट लेंगे। तो यहाँ पर कुछ मसाले ऐड करेंगे, जैसे लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच, एक चम्मच सौंफ पाउडर, एक चम्मच ये हमने एक से डेढ़ चम्मच जो होता है गरम मसाला ये लिया है हमने, धनिया पाउडर दो चम्मच और हल्दी लिया है हमने एक चम्मच और स्वाद अनुसार नमक डालकर इससे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो अब यहाँ पर हम डालेंगे बेसन, तकरीबन चार चम्मच मैं बेसन ले रही हूँ। तो आप भी इसी तरह से बेसन लीजिएगा। बेसन लेने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए अच्छे से इसे आ, मिक्स करने के बाद ये इस तरह से तैयार हो जाएगा। अब हम क्या करेंगे, एक स्टिक लेंगे, जो आइसक्रीम स्टिक होती है, बहुत ज़्यादा आपको मार्केट में मिल जाएंगी ये।
सो फ्रेंड्स, अब हम बना लेते हैं कबाब। तो सबसे पहले घी या तेल हाथों पे अच्छे से लगा लीजिए और इस तरह से इसका लड्डू बनाते हुए इस तरह से फ्लैट करेंगे और ये देखिए स्टिक के ऊपर इसे चिपका देंगे। ये देखिए बिल्कुल इसी तरह से आपको चिपकाना है, जैसे आपने चिकन के लेग पीस देखे ना, उसी तरह से आपको इसको शेप देनी है और बीच से इस तरह से फ्लैट कर देना है। फ्लैट करने से क्या होगा ना, जो मसाला अच्छे से सिक जाएगा। इसी तरह से हम सारे बना लेंगे। ये देखिए दूसरा बना के दिखा देती हूँ मैं आपको। देखिए इस तरह से दबाएंगे हाथों से और बीच में इस तरह से स्टिक लगाएंगे और इसे अच्छे से दबाते हुए इसको फ्लैट बना के हम तैयार कर लेंगे। तो बिल्कुल एकदम से चिकन लेग पीस जैसा दिख रहा था। इसका टेस्ट भी अमेजिंग होता है, बच्चों को भी बहुत पसंद आता है। तो आप इसे चावल के साथ, रोटी के साथ या फिर ऐसे भी खा सकते हैं। तो इसी तरह से हमने सारे बना लिए थे, सारे हमारे बनकर तैयार हो गए थे। अब हम क्या करेंगे ना, एक पैन लेंगे और पैन में लेंगे थोड़ा सा तेल, तकरीबन तीन से चार टेबल स्पून के आसपास हम तेल ले रहे हैं। अब इस तेल को जब अच्छे से तेल गर्म हो जाएगा, धुआं निकलना शुरू हो जाएगा, क्योंकि सरसों का तेल है तो धुआं निकालना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो देखिए अब हमने क्या करना है ना, सारे के सारे अपने लॉलीपॉप्स को इसके अंदर डाल देना है और जब ये एक साइड से अच्छे से सिक जाएगा तो हम इसे पलट के दूसरी साइड से भी सेक लेंगे। देखिए कितना अच्छा इसका कलर आया है, कितने सुंदर दिख रहे हैं ये। एक साइड से सिक गए थे, हम दूसरी साइड से भी इसे सेक लेंगे। तो देखिए अलट पलट के हम इसे अच्छे से दोनों साइड से सेक कर तैयार कर लेंगे। तो हमारे जो कबाब है वो बनकर तैयार हो गए थे, एकदम से सॉफ्ट बने हैं और एकदम से ब्राउन ब्राउन क्रंची क्रंची बनकर तैयार हुए हैं। तो ध्यान रखिएगा इसको ब्राउन ही करना है, आपको अच्छे से इसे पका लेना है, दोनों साइड से ब्राउन करना है। अगर आप इसे ब्राउन नहीं करते हैं तो ये अंदर से कच्चे रह जाएंगे और सिम आंच पर ही आपको इन्हें पकाना है। तो सारे के सारे बनकर तैयार हैं, तो अब हम ये निकाल लेते हैं। तो बच्चे तो इसे ऐसे भी खा सकते हैं और बच्चों को बहुत पसंद आते हैं ये। तो देखिए ठंडे हो गए हैं। अब हम क्या करेंगे ना, इसमें एक कट लगाएंगे। इस तरह से चाकू से कट लगा लेंगे, दोनों साइड लगाएंगे, ज़्यादा कट नहीं लगाएंगे, दो दो कट लगा रहे हैं हम। इससे क्या होगा ना, जो मसाला हम बना रहे हैं ना ग्रेवी का, वो इसके अंदर चला जाएगा। अगर आप कट नहीं लगाते हैं तो मसाला ग्रेवी जो है बनती है ना हमारी ग्रेवी, उसका मसाला इसके डीप तक नहीं जा पाएगा। तो दोनों साइड से इसी तरह से आपको कट लगाना है। सारे कट हमने लगा दिए हैं। सो कबाब हमारे रेडी हो गए हैं। अब हम बना लेते हैं ग्रेवी। तो सबसे पहले हम एक पैन लेंगे, सेम पैन ले रही हूँ मैं, आप चाहें तो अलग भी ले सकते हैं। तो इसमें मैं एक पिंच के आसपास ले रही हूँ हींग। हींग से ना जो ग्रेवी में जो फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। अब मैं ले रही हूँ तकरीबन एक चम्मच के आसपास यहाँ पर जीरा। जीरा मेरा अच्छे से भुन गया है। अब डालूंगी तकरीबन दो मीडियम आकार के प्याज। प्याज को अच्छे से बारीक चॉप कर लिया था। ये देखिए बारीक चॉप किया हुआ प्याज है। जब हमारा प्याज अच्छे से हल्का ब्राउन हो जाएगा तो हम इसमें डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। तो अदरक लहसुन को आप दरदरा पीस के भी डाल सकते हैं, उससे ना टेस्ट बहुत अच्छा आता है इसमें। तो ये अदरक लहसुन के साथ मैंने एक हरी मिर्च को भी कूट लिया था। तो देखिए कितने अच्छे से इसमें हरा हरा रंग दिख रहा है। अब इसे अच्छे से हम पका लेंगे तकरीबन जब तक हमारा जो मसाला है वो भुन ना जाए, प्याज, लहसुन, अदरक जो हमारे अच्छे से भुने हुए ना दिखे, ब्राउन ना दिखे, तब तक हमें इसे पकाना है। अब डालेंगे एक चम्मच भरकर कश्मीरी लाल मिर्च, उसे तकरीबन आधा मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे। ज़्यादा देर अगर आप इसे भूनते हैं तो ये मसाला जो है जल जाएगा, जो ये कश्मीरी लाल मिर्च है ये जल जाएगी और इसका टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। अब हम डालेंगे तकरीबन चार मीडियम आकार के टमाटर की प्योरे। टमाटर को आपको मिक्सी में डालकर अच्छे से बारीक इसका पेस्ट बनाना है। तो देखिए कितने अच्छे से इसमें कलर आना शुरू हो गया है। तो यहाँ पर हम डालेंगे एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच नमक पाउडर। नमक स्वाद अनुसार रख सकते हैं और लाल मिर्च भी आप स्वाद अनुसार रख सकते हैं। अगर आप कम खाते हैं तो मिर्च कम रखिए। और एक चम्मच हल्दी। हल्दी डालकर हम इसे तकरीबन आधे मिनट के लिए और अच्छे से पका लेंगे। अब ये देखिए मसाला हमारा पक गया था तो एक कटोरी हमने दही लिया है और दही हमें रूम टेम्परेचर पे लेना है। और ये दही है ना वो बिल्कुल भी खट्टा आप यूज़ ना करिए, क्योंकि अगर खट्टा दही यूज़ करेंगे तो ये जो सब्ज़ी है इसमें टेस्ट ना खट्टा खट्टा आएगा और आप कबाब का अच्छे से लुत्फ़ नहीं उठा पाएंगे। तो ये देखिए अच्छे से हमें इसे मिक्स करना है। सो फ्रेंड्स ये देखिए ग्रेवी में हमारा कलर आना शुरू हो गया है, बहुत अच्छी ग्रेवी लग रही है। अब हम इसमें डालेंगे दो चम्मच पिसा हुआ धनिया। धनिया पाउडर डालने के बाद हम इसमें डालेंगे एक चम्मच भरकर किचन किंग मसाला और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आपके पास किचन किंग मसाला नहीं है तो कोई भी मीट मसाला इसमें डाल सकते हैं, आप चिकन मसाला भी डाल सकते हैं। उसमें ना उसे डालने से ग्रेवी में टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, ग्रेवी बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होती है। तो देखिए ग्रेवी हमारी पकने शुरू हो गई थी। अब इसमें हम तकरीबन आधा कटोरी पानी डालकर इस ग्रेवी को थोड़ी सी देर और कुक कर लेंगे। इससे ना ग्रेवी बहुत स्मूथ बनेगी और टेस्टी बनेगी, फ्लेवर उसके अंदर चले जाएंगे बहुत अच्छे से। तो यहाँ पर देखिए ग्रेवी में बबल्स आने शुरू हो गए हैं। अब हम क्या करेंगे, जितने भी हमने कबाब बनाए थे ना, तो सबसे पहले हम इसमें पानी और डाल देंगे, क्योंकि हम इसमें कबाब डाल रहे हैं। तो तकरीबन मैंने एक गिलास के आसपास इसमें पानी डाल दिया था और इसमें अब पानी डालने के बाद थोड़ा सा ग्रेवी को हम पकाएंगे और जिससे कि ये जो ग्रेवी है ना ये अच्छे से उबल जाए। तो उबलती हुई ग्रेवी में ही आपको ये कबाब छोड़ने हैं। सारे कबाब को आप इसी तरह से डाल देंगे और तकरीबन दो मिनट के लिए इस ग्रेवी को पकने देंगे। तो देखिए सारे कबाब हमने इसमें डाल दिए हैं और तकरीबन दो मिनट तक हम इसे अच्छे से कुक कर लेंगे, अच्छे से पका लेंगे। तो देखिए कितना अच्छा कलर आ गया है और ये जो कबाब है हमारे दो से तीन मिनट में बनकर तैयार हो गए हैं। एक बार एक बार और इसे पलट लेंगे। पलटने से क्या होगा ना, जो कबाब में दूसरी साइड से भी अच्छे से वो सिक भी जाएगा और साथ में उसमें ग्रेवी भी बहुत अच्छे से भर जाएगी। तो देखिए ग्रेवी भी हमारी गाढ़ी हो गई थी, तो अब इसे सर्व कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैं एक कटोरी चावल ले रही हूँ।
एक कटोरी चावल के साथ मैं इसे सर्व करूँगी। देखिए ग्रेवी कितनी टेस्टी लग रही है, बहुत ही ज़्यादा यम्मी थी और साथ में जो कबाब है ना वो भी बहुत ज़्यादा डिलीशियस बना था और बच्चों को तो बहुत ज़्यादा पसंद आ रहा था। बच्चे तो बहुत ज़्यादा लाइक कर रहे थे। जब मैंने इसे बनाया तो उनको लग रहा था कि मैंने चिकन बनाया है और इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा था। सो फ्रेंड्स, अगर आपको ये मेरी रेसिपी पसंद आई है तो आप इस चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, क्योंकि मैं आप सभी के लिए हेल्दी हेल्दी और टेस्टी टेस्टी रेसिपी बना के लाती रहूँगी। और आपको ये पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि आपका एक लाइक मेरे को मोटिवेट करता है। और ये देखिए मैंने दूसरे तरीके से भी इसे सूखे वाले कबाब निकाल लिए थे। आप चाहें तो इस पर थोड़ी सी ग्रेवी भी डाल सकते हैं और चाहे तो आप इसे ऐसे रोटी सब्जी के साथ ऐसे भी सर्व कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार।